यदि आप मसूड़ों में खुजली का अनुभव कर रहे हैं तो आप सोच रहे होंगे कि इस गुदगुदी, झुनझुनी, असहजता का कारण क्या है। मसूड़ों में खुजली आमतौर पर खराब मौखिक स्वच्छता का परिणाम है, लेकिन कुछ अन्य चीजें भी जिम्मेदार हो सकती हैं। मसूड़ों में खुजली का क्या मतलब है? मसूड़ों में खुजली आमतौर पर इस बात का संकेत है कि कोई चीज़ आपके मसूड़ों में जलन पैदा कर रही है। वह बैक्टीरिया, एलर्जी या कोई नया टूथपेस्ट भी हो सकता है। सौभाग्य से ऐसा बहुत कम होता है कि मसूड़ों में खुजली के पीछे कोई गंभीर कारण हो और ज़्यादातर मामलों में उपचार बहुत सरल है। मेरे मसूड़ों में खुजली क्यों महसूस होती है? मसूड़ों में खुजली के मुख्य कारण प्लाक का बनना, मसूड़ों की बीमारी, एलर्जी और सर्जरी हैं। एक, प्लाक का निर्माण। मसूड़ों में खुजली का एक सामान्य कारण प्लाक एक चिपचिपी फिल्म है जो आपके दांतों और आपके मसूड़ों की रेखा के आसपास बन सकती है। इसमें बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं जो एसिड उत्पन्न करते हैं जो मसूड़ों में जलन पैदा कर सकते हैं। इसलिए यदि आपके पास बहुत अधिक प्लाक है और आपके मसूड़ों में खुजली हो रही है तो ये रोगाणु जिम्मेदार हो सकते हैं। आपके पास जितना अधिक प्लाक होगा, कैविटीज़ और मसूड़ों की बीमारी होने की संभावना उतनी ही अधिक होगी। दिन में दो बार ब्रश करना, रोजाना फ्लॉसिंग करना और साल में दो बार दंत चिकित्सक से मिलने से प्लाक और मसूड़ों में खुजली के खतरे को खत्म करने में मदद मिलेगी। दो, मसूड़े का रोग। यदि प्लाक को समय के साथ जमा होने के लिए छोड़ दिया जाता है तो इससे मसूड़ों में संक्रमण हो सकता है जिसे मसूड़े की सूजन कहा जाता है। दंत चिकित्सक से पूरी तरह से गहरी सफाई और एंटीसेप्टिक माउथ वॉश सहित घर पर नियमित देखभाल से खुजली को कम करने और मसूड़ों की बीमारी को दोबारा होने से रोकने में मदद मिलनी चाहिए। तीन, एलर्जी और सेंसिटिविटी। यदि आपको किसी चीज़ से एलर्जी है तो जब भी आप उसके संपर्क में आते हैं तो आपको इम्यून रिस्पॉन्स का अनुभव होता है। खुजली इस प्रतिक्रिया का हिस्सा है। यही कारण है कि एलर्जी वाले लोगों को अक्सर आंखों, नाक और त्वचा में खुजली का अनुभव होता है। आपके मसूड़े अलग नहीं हैं। मौखिक एलर्जी सिंड्रोम वाले लोगों में पोलन, डस्ट जैसे एलर्जी कारक और कुछ फूड आइटम्स मसूड़ों में खुजली और अन्य एलर्जी के लक्षण पैदा कर सकते हैं, जैसे गले में खराश और होठों में सूजन। हालांकि असहज प्रतिक्रिया का अनुभव करने के लिए आपको एलर्जी होने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप कुछ फूड आइटम्स के प्रति सेंसिटिव हैं तो उनका उपयोग करते समय आपको मसूड़ों में खुजली का अनुभव हो सकता है।
और कुछ इंग्रेडिएंट्स जैसे अल्कोहल या केमिकल्स आपके मसूड़ों में जलन और सूजन पैदा कर सकते हैं और उनमें खुजली भी हो सकती है। आपका दंत चिकित्सक ऐसे कुछ ओरल केयर इंग्रेडिएंट्स की सजेशन करता है जो आपके मसूड़ों और मुंह को परेशान नहीं करेंगे। चार, सर्जरी। अक्ल दाढ़ निकलवाने के बाद आपके मसूड़ों में खुजली होना कोई असामान्य बात नहीं है। नमक के पानी से कुल्ला करने से मदद मिल सकती है, लेकिन अगर इससे काम नहीं बनता है तो अपने दंत चिकित्सक से बात करें। आखिरी चीज़ जो आप करना चाहते हैं वह है अपनी सर्जरी के स्थान के आसपास कहीं भी रगड़ना और खरोंचना, क्योंकि यह आपकी उपचार प्रक्रिया को बाधित कर सकता है। मसूड़ों की खुजली का इलाज कैसे करें? मसूड़ों में खुजली का सबसे अच्छा उपचार कारण पर निर्भर करेगा। यदि प्लाक या मसूड़ों की बीमारी के कारण आपको परेशानी हो रही है तो आपकी मौखिक स्वच्छता में सुधार करने से काफ़ी मदद मिलेगी। एक एंटी प्लाक टूथपेस्ट और एक अल्कोहल मुक्त एंटीसेप्टिक माउथवॉश जोड़ने से बैक्टीरिया को मारने और परेशान मसूड़ों को शांत करने में मदद मिलेगी। यदि वह काम नहीं करता है या आपकी मसूड़ों की बीमारी अधिक बढ़ गई है तो उपचार के बारे में अपने दंत चिकित्सक से पूछें। यदि आप एलर्जी से पीड़ित हैं तो एंटीहिस्टामाइन इम्यून रिस्पॉन्स को कम करने और आपको मसूड़ों की खुजली से कुछ राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं। ये देखने के लिए आपके ओरल केयर प्रोडक्ट्स को देखना भी उचित है कि क्या उनमें से कोई भी इंग्रेडिएंट जलन पैदा करने के लिए जाना जाता है। धूम्रपान, शराब, मसालेदार या एसिडिक भोजन से बचने का प्रयास करें, क्योंकि वे मसूड़ों की खुजली को और भी बदतर बना सकते हैं। संभावना है कि प्लाक या मसूड़ों की बीमारी आपके मसूड़ों में खुजली का कारण हो सकती है, और अगर ऐसा मामला है तो एक अच्छी ओरल केयर रूटीन स्थिति में काफ़ी सुधार करेगी और खुजली को खत्म कर देगी। यदि आपके मसूड़ों में खुजली ठीक नहीं हो रही है या बार बार आ रही है तो किसी डेंटिस्ट से जांच कराएं ताकि वे आपके मसूड़ों और दांतों की ठीक से जांच कर सकें।